हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। एंड यहाँ पर Mumbai City ने आसान तरीके से थ्री नील से जीत लिया है अगेंस्ट Hyderabad एफसी एंड उनकी जो पकड़ है at the top top of the table तो उन्होंने सिक्योर कर ली है। And now they are five points ahead of Mohun Bagan Super Giants. So yes, आइए मैच के बारे में बात करें। साथ ही साथ एक 17 year old Indian origin player ने uh, एक क्रिएट की हिस्ट्री और इसके ऊपर एक इंटरेस्टिंग फैक्ट्स भी है, शायद से वो इंडियन नेशनल टीम में रिप्रेजेंट कर सकता है इन द न्यू फ्यूचर। आइए वाले वीडियो में सब लोग डिटेल में बात करेंगे। यहाँ पर भाई आज होने वाला है एकदम खतरनाक match Odisha FC versus Punjab FC. दोनों टीम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच है। तो आइए जानेंगे कि कौन जीत सकता है, आ, किसका पलड़ा भारी है यहाँ पर। एंड जो यहाँ पर लास्ट टॉपिक है Manisha Kalyan जी दोस्तों Manisha Kalyan ने भी ये खुद का, खुद की फैमिली का एंड साथ ही साथ इंडिया का नाम रोशन किया है। तो ये चारों टॉपिक्स के ऊपर बात करने की कोशिश करेंगे इस वाली वीडियो में। सो यहाँ पर पहले बात करें थे हम लोग ISL के बारे में, जहां पर Mumbai City ने थ्री नील से हरा दिया है Hyderabad एफसी को। अभी यहाँ पर क्या है कि मैं मैच नहीं देख पाया due to the obvious reasons, लेकिन आ, मैंने Twitter पे देखा कि Hyderabad एफसी ऐसा नहीं कि यार Hyderabad एफसी को आसान तरीके से मुंबई ने हराया नहीं, because there were chances जहां पर Hyderabad एफसी टेस्ट करी थी यहाँ पर मुंबई की डिफेंस को एंड आल्सो द गोलकीपर। तो आ, ऐसा चांस होता, मतलब एक या दो अगर उनके तरफ हो जाता चांस कन्वर्ट, तो यहाँ पर Hyderabad भी एक दो गोल मार सकती थी। बट यहाँ पर जो क्लिनिकलनेस दिखाई है यहाँ पर Mumbai City ने, यस विपिन सिंह ने, अगर बात करें विपिन सिंह ने तीन मिसेस की, तीन से चार मिसेस की, जिसमें से दो दो तो बहुत ही सिंपल थे, वो कन्वर्ट हो जाने चाहिए थे। लेकिन अगर तीनों गोल्स के बारे में बात करें, यहाँ पर फर्स्ट हाफ में दो गोल्स आ गए थे एंड फर्स्ट हाफ का जो पहला गोल था वो बहुत बेहतरीन था, जहां पर विक्रम प्रताप ने मस्त तरीके से बॉल डाला एंड चांगटे, यस लालिंगजोरा चांगटे ने फर्स्ट टाइम फर्स्ट फिनिश किया, that is a lovely finish by Lallianzuala Chhangte. Second goal यहाँ पर just before the half time आता है, जहां पर uh, दो सेंटर बैक्स, जो दो सेंटर बैक्स से उन्होंने कंबाइन करके गोल मारा। क्रोमा ने, क्रोमा ने राइट हैंड साइड से बॉल दिया एंड मेहताब ने अपनी थोड़ी हाइट के हाइट का एडवांटेज लेके उन्होंने वो हेडर मारा एंड दो गोल्स मार दिए। अभी यहाँ पर लोग बोलेंगे कि ये सब सुन के कि हाँ भाई ये अपने इंडियन प्लेयर्स तो सिर्फ ISL में जहाँ पर पैसा मिलता है तो वहां पर ही परफॉर्म कर सकते हैं, लेकिन नेशनल लेवल पे जब भी आते हैं तभी ढूस हो जाते हैं। सी आई कैन अंडरस्टैंड, मैं खुद समझता हूँ, मेरे दिमाग में भी ऐसे क्वेश्चंस आते हैं या तो मेरे ख्वाब ख्वाब आते हैं कि हाँ ये लोग तो ऐसे ही करते हैं। इट आई नो कि भाई जो फ्रस्ट्रेशन है वो निकल रहा है प्लेयर्स के ऊपर, बट ठीक है, लेट देम एंजॉय, हम लोग क्या ही कर पाएंगे। सो होपफुली हम तो होप ही लेके बैठे, हम फैंस के हाथ में तो कुछ है नहीं, बिकॉज हमारे हम एक ही चीज कर सकते हैं कि जो कि होप ISL में अच्छा परफॉर्म करे तो वो लोग नेशनल टीम में भी परफॉर्म कर ले। अभी फर्स्ट हाफ तक टू नील होता है, सेकंड हाफ में यस दो जो दो तीन चांसेस मिस किए यहाँ पर बिपिन ने, वो बहुत गंदे थे, उसको कन्वर्ट कर देने चाहिए थे, लेकिन एक लास्ट में गोल आता है, that is Pereyra Diaz. जी दोस्तों, George Pereira Diaz after injury बहुत टाइम से गोल नहीं आ रहा था, उसका पहला goal under Peter Kratky and lovely clean sheet to Mumbai City and जिसके साथ तीन गोल से मार लेते हैं। और एक और चीज है जो गोल डिफरेंस है, आई नो इतना मायने नहीं रखता but goal difference can play important part in the last in last last जब भी फर्क पड़ता है तभी। तो थ्री नील से जीत गए यहाँ पर Mumbai City और ऐसा लगा था, ऐसा लगा था कि हाँ यार Hyderabad कुछ तो अपसेट कर पाएगी because Odisha FC and Mohun Bagan Super Giants इसके पहले पॉइंट स्टॉप कर दिए थे, कोई ड्रॉ हुआ था, कोई हार रहा था तो सब लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि क्या आज कुछ हो पाएगा। Hyderabad सॉरी Hyderabad कुछ कर पाएगी, मुंबई ड्रॉप करेगी, नहीं, मुंबई ने एकदम क्लिनिकल परफॉर्मेंस से थ्री नील से ये मैच जीत चुका है। So congratulation Mumbai City fans now अभी आपको ओडिशा, अपने जो कॉम्पिटिटर्स है Odisha and Mohun Bagan Super Giants को आपको हराना है and you can lift the shield I know it's not that easy but अभी बात करेंगे दूसरा ISL मैच के थोड़ा सा, जहाँ पर Odisha FC and Punjab FC खेलने वाली है। दोनों टीम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच है। एक टीम ऐसी है जो कि पॉइंट स्टॉप कर रही है और एक टीम ये है एक टीम ऐसी है जो कि आफ्टर the break पहली बार खेल रही है। यस पंजाब एफसी के बारे में बात करो। पंजाब एफसी ये ब्रेक से पहले बहुत बेहतरीन फॉर्म में थी। अभी कैसा है, जब ये एक अच्छे मोमेंटम में रहते हो तो कैसा है कि अगर बीच में ब्रेक आ जाता है तो वो जो मोमेंटम को ब्रेक लगा देता है and that's why we really need to see लेकिन भाई बाय एनी मींस ये इजी मैच नहीं होने वाला ओडिशा एफसी को, चाहे वो होम ग्राउंड पे खेल रहे हैं तो अवे ग्राउंड पे खेल रहे हैं because it will be a tough tough fixture Odisha FC भी रिसेंटली उनका जो फॉर्म है वो अच्छा नहीं रहा था वेदर एएफसी कप एंड जो चेन्नई के साथ हारे थे और बेंगलुरु के साथ ड्रॉ किया था। तो यहाँ पर दोनों टीम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन अभी कैसा है कि ओडिशा एफसी अगर ये मैच जीतेगी तो they will be level with 39 points with one match extra played by Odisha FC with Mohun Bagan Super Giants लेकिन पंजाब के बारे में बात करें तो पंजाब एफसी अगर ये मैच जीत जाती है तो वो 24 पॉइंट्स में आ जाएगी with the same level of matches played I guess Bengaluru and Jamshedpur. तो यहाँ पर बहुत ही है आई मीन मतलब दोनों टीम्स के लिए मस्ट विन विक्ट्री है uh, अपने अपने ड्रीम्स को चेस करने के लिए। So I'll be really really facial यार मैं मैं ये चाहूँगा ये ड्रॉ होगा, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये मैच टू टू से ड्रॉ होगा। This is my prediction do let us know in the chat section आपके क्या प्रेडिक्शंस है। और अभी आ जाते हैं यहाँ पर जो तीसरा टॉपिक है यस Manisha Kalyan. हम सब कहते हैं कि Manisha Kalyan Manisha Kalyan Apollon ladies के लिए खेल रही है साइप्रिट क्या साइक्रिट वो कंट्री में। एंड उन्होंने अपने लीग का जो जो Trophy है वो दो बार यस गाइस उन्होंने दो बार ये चैंपियंस बन चुके हैं, दो कंसेक्यूटिव टाइम्स Manisha Kalyan जो अपोलन लेडीज है उनके साथ ये Trophy जीत गई है second consecutive times so that's a very proud moment for obviously Indian football and उन, उनके खुद के लिए एंड उनके परिवार के लिए। सो होपफुली होपफुली वो ऐसे ही आगे सक्सीड करते रहे अपने करियर में एंड लोगों को इंस्पायर करे whether it be India whether it be womens और वेदर it be mains कि हाँ यार आप लोग बाहर जाके भी कुछ अचीव कर सकते हो like Manisha Kalyan is doing so congratulation Manisha Kalyan for achieving this what you say the feat हाँ तो यस गाइस ये थोड़ा तीन टॉपिक हो चुके हैं। अब जिसको जिस जे जिस टॉपिक के ऊपर बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड है ओसीआई Indian Origin ये वगैरह यस अभी आप बात करेंगे रिसेंटली एक दो दिन पहले यहाँ पर 17 ईयर ओल्ड तहसीन मोहम्मद ने हिस्ट्री क्रिएट की by playing by playing by playing and becoming the first Indian player to play in the Qatar Stars League जी दोस्तों रिसेंटली उनका मैच uh, वो खेल खेले हैं अल दुएल के साथ जो मैच वो टू नील से हार गई थी लेकिन लास्ट के 12-15 मिनट लास्ट के 12 से 15 मिनट में उन्होंने अपना डेब्यू किया एंड उन्होंने हिस्ट्री भी क्रिएट किया by becoming the first Indian origin player to feature in Qatar Stars League अब इसमें एक इंटरेस्टिंग बात क्या है, या तो बोल सकते कि आप इंडियन फैंस क्यों इतना फोकस कर सकते हैं। Is that कि या देखो ये एक Indian Origin है, इसका मतलब ये होता है कि इन the future अगर उसको चाह, अगर उसका मन हुआ, आ, उसको ऐसा लगा कि भाई इंडिया को जरूरत है मेरी, तो वो आ सकता है इंडियन नेशनल टीम में, इंडियन नेशनल टीम को सब रिप्रेजेंट कर सकता है एट द इंटरनेशनल लेवल। इसमें क्या सीन है, रिसेंटली वो कतार में क्यों खेल पा रहा है, because he is having a temporary passport, जिसको हम लोग बोलते हैं एक मिशन पासपोर्ट, जो कि, अ, स्पोर्ट्स कॉम्पिटिशन, स्पोर्ट्स कॉम्पिटिशन के पर्पस के लिए चाहिए रहता है आपको मिशन पासपोर्ट। सो इसलिए अभी तक है उनके पास है, और ऐसा माना जा रहा है कि ही मतलब उसके पास, आ, मतलब वो अभी तक कतार नेशनल टीम को रिप्रेजेंट नहीं कर पाया at the international level senior team को। तो इसका मतलब ये होता है कि अगर वो नहीं कर पाता है तो he can represent the Indian national team. लेकिन ऐसा न्यूज भी आ रहा है कि जून में, जून में शायद से ये नेशनल टीम में स्क्वाड, स्क्वाड में उपलब्ध या तो स्क्वाड में आ सकता है, ऐसे रिपोर्ट्स आ रहे हैं because he is been doing good and उसका फॉर्म भी काफी अच्छा है, उसने बहुत एक स्टार मतलब बोलते हैं एक चमक दिखाई है। तो ऐसे रिपोर्ट्स आ रहे हैं कि वो कतार नेशनल टीम में, आ, रिप्रेजेंट कर सकता है। तो अगर एक बार, आ, मेरे हिसाब से अगर वो कतार नेशनल टीम में, आ, रिप्रेजेंट कर देता तो I guess जो हमारा पत्ता कट जाएगा शायद से। लेकिन अगर वो नहीं करता है तो we still have a chance कि उसको थोड़ा कन्विंस करके वो इंडिया, इंडिया को रिप्रेजेंट कर सकता है। तो ये एक थोड़ी बात थी जिससे लोग इंटरेस्टिंग मान रहे थे, या तो मैं भी थोड़ा इंटरेस्टिंग मान रहा था क्या कम ऑन, because अभी जो ये प्लेयर्स है, hardly we are not doing, मतलब hardly we are doing anything good. So देखते हैं अभी यही चाह रहा है, मतलब अगर आपसे होम ग्राउंड टैलेंट से कुछ नहीं हो रहा है तो आपको उम्मीद छोड़नी पड़ेगी। लेकिन मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि भाई पूरा ओसीआई है तो पीओआई प्लेयर्स नहीं, Indian Origin ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, ग्रास रूट पे भी ध्यान दीजिए और ऐसे वाले प्लेयर्स को भी इंक्लूड कर सकते हो। That's the thing. And yes guys, इसी के साथ ये चार वाला, ये चार टॉपिक हम लोगों ने एंड कर दिया डिस्कस करके। Do let us know in the chat section आपके क्या थॉट्स है चारों टॉपिक्स के ऊपर, आप क्या सोचते हो। एंड ऐसी वो वीडियोस के लिए, uh, what you से, uh, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। और हाँ, और ये मैं मिलूंगा आपसे एक और नए वीडियो में, जब तक आप आपका एंड आपके फैमिली का ध्यान रखिएगा। Bye bye, take care. And इसी तरह हम लोग फॉलो करेंगे एंड सपोर्ट करेंगे इंडियन फुटबॉल को।